नमस्कार आप देखरें पुलिस साला वैब नियूज और मैं हूँ आपके साथ चबी शापुरा नगर और आसपास के ग्रामिन छेत्रों में कल से जोरों से अब वहाँ फैल रही थी कि शापुरा नगर में पॉजिटिफ कॉरोना मरीज पाई का है ऐसा सोशल मीडिया में भी बारल हो रहा है जिसके कारण आसपास के ग्रामिन छेत्रों में भी आग की तरह फैल रही है लोगों में भै का माहुल बना हुआ है जांकारी के अनुसार शापुरा नगर में रहने वाले जैन समाज के दो लोग जवलपुर से लोट कर अपने घर शेहपुरा आये हुए थे उन्हें प्रशासन की टीम ने घर में ही कोईंटाइन कर दिया है घर से ना निकलने की सक्त हिदायत दी है शापुरा ब्लॉक मैडिकल अधिकारी डॉक्टर सीके अत्रोलिया के द्वारा बताया किया कि आज उन लोगों का सैंपल लिया जाएगा और जांच के लिए भिजा जाएगा आज सभी छेत्र के लोगों से अनुरोध है कि ऐसी जूटी अबाहों पर ध्यान ना दें सोशल डिस्टैंसिंग का पालन करें और घर पर सुरक्षित रहें और जिन लोगों ने अब वाफ वलाई है उन पर कड़ी कारवाही की जाएगी जो सहब्रम अपवाय कल से पूरे छेत्र में गरानी छेत्र में ली कोरोना वाजित्यू जो मरीज पाये गए हैं तरी क्या है यह अपवाय है कल हमें सूचना प्राप्त होई थी कि जवलपूर दरहाई से संजय जैन पिता सुभाज जैन उम्र 33 वर्स उनकी पतनी कांती जैन पती संजय जैन उम्र 47 वर्स यह दरहाई जवलपूर से आई हुए थे इनकी स्क्रीनिंग हमने कल की हाला कि इनको ऐसे कोई लच्छन स्क्रीनिंग में नहीं दिखें फिर भी यह बाहर से आःत है ते हमने इनका सेंपल के लिए आज बूलाया है इनका सेंपल के जैन के लिए जह बढ़ना है यह क्या है उस छेत्र से आई हुए थे इसके लिए हमने इनका सेंपल जाच के लिए भेजा है आज भेज रहे है आई सेमार जबलपुर में इनके सेंपल की जाच होगी जिसकी रिपोर्ट कल आ जाएगी कितने लोगों का सेंपल भेज रहे हैं। यह सरसर गलत है यह इसी अपवाई फेलाई जा रही है। इन अपवाई फेलाने वालों पे कड़ी से कड़ी कारवाहि की जाएगी सासन इस तर पर। इसकी सुचना हमने स्टेम साप को दी है इसकी सूचना हमने SDM साब को दी है और समंदित थाने में इसकी सूचना दर्च करा दी है इन पे कारवाही जरूर होगी